Welcome dear students, unique rankers में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। तो एक नया नोटिस है जो एनटीए वालों ने जारी किया है, तो मई के एग्जाम रिगार्डिंग एक नोटिस है जो जारी किया गया है, उसी के बारे में आप सभी को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। बाकी आप समझ गए होंगे कि एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है, लेकिन कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसके बारे में हम बात करेंगे तो इस वीडियो के अंदर। तो चलो शुरू करते हैं। तो इससे पहले आप सभी ने अभी तक अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि मैं काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं डाल पा रहा था क्योंकि इसके पीछे का कारण था, एक तो भी जैसे मेरा ऑफिस वगैरह सब बंद कर दिया था और घर पे कंस्ट्रक्शन वर्क का वो जो चल रहा था, तो जिसकी वजह से मैं वीडियोस वगैरह नहीं डाल पा रहा था। तो अभी मैं कोशिश करूँगा कंटिन्यू आप सभी के लिए वीडियो जब वो आती रहेगी, ठीक है। तो अभी इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि जो हमारा जो मई वाला सेशन है उसको भी पोस्टपोन वो कर दिया गया है। तो आप सभी को मैं पूरा नोटिस है वो दिखा देता हूँ। और सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर देखिए कि ये पब्लिक नोटिस है जो आज की डेट में जारी किया गया है और यहाँ पे सब्जेक्ट में ये लिखा हुआ है कि एग्जाम्स को पोस्टपोन किया गया है जो मई वाला सेशन है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे आप सभी को दिख रहा होगा कि जो अप्रैल वाला सेशन तो जो इन डेट्स को होना था जो ऑलरेडी उसको पोस्टपोन कर चुके थे। अभी आप सभी के सामने ही है कि कोविड के जो केस है, क्या आपको लगता है कि वो कम हो रहे? बिल्कुल भी नहीं, उसमें इंक्रीमेंट ही होया जा रहा है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। और ये कहा जा रहा है कि जो मई का मई जो मंथ है इसमें पीक पे रहने वाला है कोविड का जो इफेक्ट वगैरह है, ठीक है। तो इसके करके यहाँ पे मई के एग्ज़ाम्स वो नहीं करवा सकते थे और जहाँ पे हमारे अप्रैल वाले एग्ज़ाम्स भी करवाने थे और मई सेशन दोनों ही कंप्लीट करवाने थे उनको। तो यहाँ पे अब जो हमारा अप्रैल वाला सेशन है और जो मई वाला सेशन है, इन दोनों को ही पोस्टपोन कर दिया गया है। और जो मई वाला सेशन का जो एग्ज़ाम्स जो इन डेट्स को होने थे वो कंप्लीट तरीके से पोस्टपोन हो चुकी हैं और नई डेट्स है वो आपको बताई जाएगी तब जब वहाँ पे आपके एग्ज़ाम्स है वो फिक्स कर दिए जाएंगे। उससे पंद्रह दिन पहले आपको नई डेट से वो बता दी जाएगी कि भी हाँ इन आ, मतलब आपके एग्ज़ाम से पंद्रह दिन पहले आपको बता दिया जाएगा कि इन डेट्स को आपके एग्ज़ाम्स है, ठीक है। अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे से ये पूछ रहे थे कि सर यहाँ पे जब इन दोनों चीज़ों की
पढ़ाई में आ रहे हैं डाउट्स तो घबराइए मत, डाउटनट ऐप है ना, यहाँ पे आपको हर प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन से वो मिलेंगे। बस आपको क्या करना है, उस प्रॉब्लम की फ़ोटो क्लिक करनी है, उसको अच्छे तरीके से क्रॉप करना है। विद इन फाइव सेकंड के अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन है वो मिल जाएगा। चाहे वो आपका होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, UP Bihar Maharashtra किसी भी स्टेट्स का हो, या फिर वो आपका IIT JEE या नीट या फिर Class 6 से लेकर 12th तक का हो, उनका सबका प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन मिलेगा डाउटनट ऐप पे। वो चाहे आपका physics, chemistry, math and biology का हो, तब भी आपको हर प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन वो आपको डाउटनट ऐप पे मिलेंगे। यहाँ पे आपको कोटा की टॉप फैसिलिटी जब वो मिल रही है तो यहाँ पे आपको बढ़िया GB sir, NJ sir, Akansha ma'am और Prince sir है वो यहाँ पे कंप्लीट अच्छी तरीके से आपको पढ़ाएंगे। तो कंप्लीट पैकेज है वो डाउटनट ऐप पे है। यहाँ पे तीन करोड़ से प्लस स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, तो आप भी जुड़ जाइए और डाउनलोड कर लीजिए डाउटनट ऐप।
डेट से वो पोस्टपोन हो गई है, तो जो अप्रैल वाला सेशन है क्या मई वाला सेशन है, ये दोनों में से कोई एक ही सेशन होगा? तो नहीं, यहाँ पे ये चीज़ भी उन्होंने मेंशन यहाँ पे नहीं किया, लेकिन उन्होंने बताया है, ठीक है। जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर उन्होंने बताया कि जो अप्रैल वाला सेशन है उसका एग्ज़ाम होगा पहले, मतलब कि उसका जो सेशन है वो कंप्लीट कराया जाएगा, फिर हम मई वाले सेशन को। तो यहाँ पे मैं अप्रैल और मई ना कह के ऐसे कहूँ कि हमारा जो थर्ड सेशन है उसको भी कंप्लीट कराया जाएगा और जो फोर्थ सेशन है उसको भी कंप्लीट है वो कराया जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पे सीधी सीधी बात है कि भी मई वाला सेशन है पोस्टपोन किया गया है। अब आप सभी के मन में आ रहा है कि एग्जाम से वो कब तक होंगे, कब तक आगे तक ये गाड़ी है वो चलती रहेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें यहाँ पे थर्ड सेशन की, जैसे कि अप्रैल वाला जो, ठीक है, तो वो जहाँ तक अगर हम तकरीबन बात करें कि अप्रैल मई जून, जून में होने के चांस है, ठीक है, अगर जून में होगा तो लास्ट तक होगा, नहीं तो जो जून जुलाई में ही हमारे एग्जाम से वो कंडक्ट वो कराए जाएंगे। तकरीबन यही बातें निकल के आ रही है। पहले तो ये कहा जा रहा था कि भी जून में एग्जाम से वो कंडक्ट करा लिए जाएंगे, ठीक है, जैसे जो मई वाले सेशन होंगे या फिर जो अप्रैल वाला है, ठीक है। तो अभी इसके बारे में साफ साफ है कि यहाँ पे आपका जून के लास्ट फिर या फिर जुलाई जो आपका आने वाला है जुलाई, उसके अंदर ही आपका मिड में एग्जाम से वो कंडक्ट है वो कराए जाएंगे। अब ये नहीं कह सकते कि पहले आपका थर्ड जो सेशन है वो आपका जून में स्टार्ट होगा या जुलाई में होगा, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि अगर हमारा फर्स्ट सेशन है वो जुलाई वाला, जैसे कि जैसे ये अप्रैल वाला सेशन है, अगर ये जून में होता है, जून के लास्ट में होता है, तो इसके पंद्रह या बीस दिन छोड़ छोड़ने के बाद आपका जो नेक्स्ट सेशन, जो फोर्थ सेशन होना है वो वाला होगा, ठीक है। तो जून जुलाई अगस्त तक हमारे जो JEE Main के एग्जाम्स है ओबियसली चलने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो क्लास ट्वेल्थ के जितने भी बोर्ड्स वगैरह के एग्जाम थे उनको भी आगे पोस्टपोन वो कर दिया गया है। तो I hope आप सभी को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। तो इसी तरीके और अपडेट्स मैं कंटिन्यू लेके आता रहूँगा और एक वीडियो और आने वाली है जिसके अंदर हम बात करेंगे JEE Main एग्जाम कब होंगे और ये जो कोरोना वायरस है इससे रिगार्डिंग भी कुछ बातें करेंगे उस वीडियो के अंदर।